नमस्कार दोस्तों, मैं भावेश मुलिया स्वागत करता हूँ आपके इस यूट्यूब चैनल में। आज हम देखने वाले हैं Bank of Baroda का mobile banking एप्लीकेशन है, उसको आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो और कैसे उसको एक्टिव कर सकते हो घर बैठे। काफ़ी यूज़र फ्रेंडली एप्लीकेशन है bank of Baroda M connect plus जो एप्लीकेशन है उसके अंदर बहुत सारे यूज़फुल फीचर्स है, जैसे आपको फंड ट्रांसफ़र करना है, रिचार्ज वगैरह करना है, कोई आपको चेकबुक रिक्वेस्ट करनी है, कोई स्टॉप पेमेंट करना है चेक का, या आपको मिनी स्टेटमेंट निकालना है, बैलेंस इंक्वायरी करना है, ऐसी छोटी छोटी बहुत सारी चीज़ें हैं जो mobile banking में आप घर बैठे यूज़ कर सकते हो। mobile banking काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है, आप इजीली घर बैठे एक्टिव कर सकते हो। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं आप mobile banking कैसे चालू कर सकते हैं और कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
दोस्तों आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे only for Bank of Baroda related useful video आपको मिलती रहे।
सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर में जाके Bank of Baroda का जो एप्लीकेशन है वो सर्च कर लेना है। यहाँ पे bank of Baroda B O B M connect plus ये एप्लीकेशन है, आप देख सकते हो। इसमें ये फर्स्ट वाला है वो आपको डाउनलोड कर लेना है। मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया है। फिर आपको सिंपल इसको ओपन कर देना है। जैसे ही आप एप्लीकेशन ओपन करते हो आपके सामने कुछ परमिशन डिमांड करेगा, आप परमिशन को अलाउ कर दीजिए। जितने भी परमिशन डिमांड करता है सब परमिशन आप अलाउ कर दीजिए। यहाँ पे मैंने अलाउ कर दिया है, आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। फिर ये लॉगिन वाला बटन है उसके ऊपर आप प्रेस कर दीजिए। फिर कंफर्म है उसके ऊपर आपको प्रेस करना है। फिर यहाँ पे एक मैसेज छोड़ने को बोलेगा, आप यहाँ पे सिंपल मैसेज सेंड कर दीजिए। मैसेज आप सेंड करके एक स्टेप बैक हो जाइए। ऑटोमेटिक आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। मोबाइल नंबर देख के आप कंफर्म कर दीजिए। अगर नहीं आता है तो आप मैन्युअली भी डाल सकते हो। यहाँ पे कंफर्म करके फिर your mobile number is not register for mobile banking, you can register by clicking register now. मतलब हम रजिस्टर करने वाले हैं। अब यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है आपको। टेक योर डेबिट कार्ड, आपका एटीएम कार्ड है वो आपके हाथ में ले लीजिए। यहाँ पे कुछ ओटीपी आएगा, ऑटोमेटिक ओटीपी फैच कर लेगा सिस्टम। अब आप देख सकते हो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको एटीएम के रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो डालनी है। मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, एटीएम में जो फर्स्ट वाला पोर्शन है उसमें आपका जो एटीएम होगा उसका लास्ट सिक्स डिजिट डालना है। एटीएम कार्ड मेरा देख सकते हो, यहाँ पे लास्ट सिक्स डिजिट है, ये लास्ट सिक्स डिजिट यहाँ पे डालना है। फिर मंथ और ईयर में नीचे देख सकते हो, यहाँ पे फरवरी महीना और 2024, और यहाँ पे नीचे आपका अकाउंट नंबर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ये डिटेल आप देख सकते हो।
ये डाल दिया है, फिर ये महीना आपको डाल देना है यहाँ पे। ये मंथ मैंने सिलेक्ट कर लिया है, फिर ईयर ये 2024 एक्सपायर ईयर अभी ये हो गया है। अभी यहाँ पे मेरा अकाउंट नंबर जो है वो मुझे डालना है। यहाँ पे मैं मेरा अकाउंट नंबर डाल देता हूँ। अकाउंट नंबर डालने के बाद आप एक बार इन्फॉर्मेशन चेक कर लीजिए, फिर सबमिट बटन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ welcome to bank of Baroda mobile banking, यहाँ पे एम पिन आप देख सकते हो seven zero nine one M PIN आ गया है और congratulation mobile banking register successfully, हमारा mobile banking रजिस्टर हो गया है। You are only two step away from activate, आपको क्रिएट एप्लीकेशन पासवर्ड और चेंज डिफ़ॉल्ट एम पिन, मतलब एप्लीकेशन पासवर्ड बनाना है और एम पिन चेंज करना है। फिर आप प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिए। क्रिएट एप्लीकेशन पासवर्ड मतलब फर्स्ट वाला जो आप एप्लीकेशन लॉगिन करते टाइम आपको डालना है वो पासवर्ड यहाँ पे डाल दीजिए, या कुछ भी आप बना सकते हो। मैं यहाँ पे बना लेता हूँ पासवर्ड। फिर ये जो पासवर्ड डाला है वहाँ यहाँ पे नीचे कंफर्म एप्लीकेशन पासवर्ड, ये पासवर्ड यहाँ पे सेम पासवर्ड डालना है। ये फर्स्ट वाला पासवर्ड हम बना रहे हैं लॉगिन के टाइम पे जो डिमांड करता है। एप्लीकेशन पासवर्ड बन गया है, उसके बाद ये एग्री पे क्लिक कर दीजिए। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो enter your existing M PIN, हमारा जो मैसेज में एम पिन आया था ये आप देख सकते हो सेवन ज़ीरो नाइन वन, वो यहाँ पे फर्स्ट वाले में एंटर करना है। अभी नीचे हमें न्यू एम पिन बनाना है, न्यू एम पिन बना के हमको एंटर करना है। न्यू एम पिन बना लिया है, आप देख सकते हो your M PIN updated successfully. फिर ओके कर देना है इसमें सिंपल। फिर आप लॉगिन कर सकते हो। लॉगिन में हमने जो पहले पासवर्ड बनाया था वो हमें पहला वाला पासवर्ड डाल देना है। आप देख सकते हो mobile banking चालू हो गया है। देखा आपने कितना सिंपल और इजी प्रोसेस है। अभी आप सब कुछ यहाँ से कर सकते हो, पैसा ट्रांसफ़र, चेकबुक रिक्वेस्ट, ऑनलाइन आप रिचार्ज वगैरह सब कुछ कर सकते हो। या रिक्वेस्ट सर्विस में जाके स्टेटमेंट वगैरह बहुत सारा मेनू है, आप मैन्युअली देख सकते हो।
दोस्तों आज का ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।